हेल्थ और वेलनेस हाईलाइट्स के एक और ताजातरीन एपिर्सोड में आपका स्वागत है मैं हूँ रवींद सोनी और आपके लिए लेकर आता हूँ हेल्थ और वेलनेस से जुड़े लेटेस्ट अपडेट्स चलिए शुरू करते हैं आज का अपडेट विचित्र किंतु सत्य जियां आज मैं आपको अर्थराइटिस यानी गठिया रोक के अजीबो गरीब इलाज से जुड़ी एक कहानी सुनाओंगा सॉरी यह कहानी नहीं बलकि एक सची घटना है घटना आस्टेलिया की है और 1896 यानी 1896 की है कहानी शुरू करने से पहले मैं अब बता दूं कि जो लोग गठिया रोक के बारे में अच्छी तरह से नहीं जानते हैं वे जान लें कि गठिया आम तोर पर हात, पैर और कलाई के जोड़ों में दर्द और सूजन पैदा करने वाली एक बहुत कस्ट प्रत समस्या है कहानी यह है कि आस्ट्रेलिया के दक्षणी तरट पर इस्थित इडन का रहने वाला एक व्यक्ति वर्सों से गठिया रोक से पीडित था वा इलाज के लिए इतना बेचेन था कि उसने एक दिन एक प्रयोग करने की ठानी यह प्रयोग था वहल मचली के म्रत शरीर के अंदर बैठना जिया वह समुद्र किनारे पहुचा जहां एक म्रत वहल मचली पड़ी हुई थी और वह उस पर जाके चड़ गया और करीब 30 घंटे उसने उसके भीतर बिताए जब वह बहार आया तो उसने कथित तोर पर उसके शरीर से गठिया की वज़े से होने वाले दर्द और सूजन के गायब होने की बात कही इस गठिया को पॉल मॉल गजट नामक समाचार पत्र ने अपने 7 मार्च 1896 के अंक में गठिया के लिए एक नया इलाज शीर सक से प्रकाशित किया फिर क्या था उस आदमी की कहानी तेजी से फैल गई और पूरे आस्ट्रेलिया से लोग वेल के इलाज के लिए इडन की तरफ आने लगे और धीरे धीरे वेल के इलाज का जो सिस्टम था वो एक प्रथा बन गई इस बात का जिक्र आस्ट्रेलियाई रास्ट्री समुद्री संग्रहले की प्रदर्शनी से भी मिलता है जहां वेल के शव के अंदर चढ़ने और गठिया पीडितों को राहत मिलने के बारे में एक फोटो और संदर्ब है बताया जाता है कि उस दौर में गठिया पीडित मरीच को मरी हुई वेल के शरीर में छेत कर अंदर डाला जाता था केवल मरीच का शिर बाहर रखा जाता था इस इस्तिथी में मरीज को लगबग 2 घंटे तक वेल के मरत शरीर में रखने के बाद बाहर निकाल लिया जाता था इस चिकित्सा से होने वाले फायदे के बारे में एक अन्य अकबार सिडिनी मौर्नी हेराल की रिपोर्ट में एक अनुमान व्यक्त करते हुए लिखा गया है कि वेल के अंदर लगबग 30 घंटे तक रहने से 12 महीने तक दर्द से रहत मिल जाती है लेकिन मैं इस वीडियो को देख रहे हैं दर्शकों से कहना चाहूंगा कि इस बात का कोई वैग्यानिक प्रमान नहीं मिला है कि वेल के म्रस शरीर के अंदर बैठने से गठिया ठीक हो जाता है बलकि देखा जाए तो ऐसा करके आप खतरनाक बैक्टीरिया और लंबे समय तक बनी रहने वाली बद्वू का जोखिम चरूर उठा सकते हैं बाद में बहतर गठिया उपचार के उपलब्ध हो जाने के साथ बीसवी शताबदी की शुरुवात में वेल का इलाज कम हो गया तो ये थी गठिया रोक के अजीब और गरीब इलाज की कहानी आपको कैसी लगी? कमेंट बॉक्स में जरूर बताईएगा वैसे चलते चलते मेरे दिमाग में मचली को लेकर एक बात और आई हमारे देश में भी तो लोग मचली से दमे का इलाज करवाने जाते हैं आप क्या सोचते हैं इस बारे में? सोचिएगा और बताईएगा इस वीडियो में बस इतना ही यदि आप ऐसे ही और अपडेट्स और रोचक जानकारियां पाना चाहते हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और यदि आप पहले से हमसे जुड़े हुए हैं तो इस वीडियो को लाइक और शेर जरूर कीजेगा जल्द मिलते हैं एक और वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद थैंक्स पर वाचिंग